दोस्तों, अगर हमें किसी भी तरह की pdf file को अदर फाइल फॉर्मेट में Convert करना होता है या फिर किसी अदर फाइल फॉर्मेट जैसे कि M S Excel, M S Word, PPT या इमेज को पीडीएफ में Convert करना होता है या फिर पीडीएफ को Compress या उसे रिसाइज करना होता है या फिर उसे रीअरेंज करना होता है या फिर अगर आपको मल्टीपल पीडीएफ फाइलों को एक ही फाइल में Merge करना है या अगर आपके पास किसी भी तरह की इमेज है और आप उसे Compress करना चाहते हैं, क्रॉप करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप अलग-अलग सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं, अलग-अलग वेबसाइट का यूज़ करते हैं। लेकिन दोस्तों, आज से आपको अपनी पीडीएफ से रिलेटेड किसी भी तरह की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए अलग-अलग सॉफ्टवेयर या अलग-अलग वेबसाइट को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये सारे काम आप Hipdf डॉट कॉम की मदद से कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट।
नहीं, मैं नहीं मानता।
मानना तो पड़ेगा भाई, क्योंकि ये वेबसाइट है ही कमाल की। तो वीडियो को लास्ट तक देखो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना अगर आप इसी तरह के यूजफुल वीडियोस देखना चाहते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हाई पीडीएफ का लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। आप उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली इस पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे पावरफुल टूल मिल जाते हैं जिनकी मदद से आप अपनी पीडीएफ से रिलेटेड सभी तरह की समस्याओं को दूर कर सकते हैं। बाकी अगर आपको हाई पीडीएफ के सभी टूल देखने हैं तो इसके लिए आप आएंगे ऑल टूल में और यहाँ पर आपको पीडीएफ से रिलेटेड सभी तरह के टूल मिल जाते हैं। अगर आपके पास कोई pdf file है जिसे आप दूसरे फाइल फॉर्मेट में Convert करना चाहते हैं जैसे कि Word, जेपीजी, PPT, Excel, तो इन सभी फाइल फॉर्मेट में आप अपनी pdf file को Convert कर सकते हैं। बाकी अगर आपके पास Word, PPT, Excel, image, text या आरटीएफ फाइल है जिसे आप पीडीएफ में Convert करना चाहते हैं तो आपको सिंपली इन सभी टूल पर क्लिक करना है। क्लिक करना है, अपनी फाइल अपलोड करनी है और सिंपली आपका जो फाइल है वो दूसरे फाइल फॉर्मेट में Convert हो जाएगा। बाकी अगर आप अपनी pdf file को एडिट करना चाहें, उसमें कुछ भी चेंजेस करना चाहें तो आप यहाँ edit pdf का ऑप्शन चूज़ करेंगे। पीडीएफ को Compress करना है, Merge करना है, क्रॉप करना है, अनलॉक करना है या पीडीएफ के जो पेजेस हैं उन्हें रीअरेंज करना है, तो ये सभी टूल आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको इमेज टूल भी मिल जाता है जिसकी मदद से आप अपनी इमेज को Compress, crop, resize, rotate या इमेज को टेक्स्ट में भी Convert कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम किसी pdf file को एम एस Word में Convert करके देख लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपनी फाइल अपलोड करनी है, तो इसके लिए आप चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप अपनी फाइल को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे ये एक रिज्यूम है और ये पीडीएफ फॉर्मेट में है। इसे हमें एम एस Word में Convert करना है, तो इसके लिए हम इसे यहाँ से ओपन करेंगे। तो ये जो फाइल होगी ये हाई पीडीएफ में अपलोड हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ Convert पर क्लिक कर देना है इस फाइल को एम एस Word में Convert करने के लिए। कन्वर्सेशन कुछ ही सेकंड्स के भीतर कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ डाउनलोड पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही डाउनलोड पर क्लिक करेंगे आपकी जो pdf file होगी वो एम एस Word में Convert होकर आ जाएगी। आप इस फाइल पर डबल क्लिक करके इसे यहाँ से ओपन कर सकते हैं। तो कुछ ही सेकंड्स के भीतर आपकी जो pdf file होगी वो एम एस Word में Convert होकर आ जाएगी। इसके बाद दोस्तों मान के चलिए आपके पास किसी भी तरह का Excel डेटा है और वो पीडीएफ फॉर्मेट में है, लेकिन आप उसे Excel में Convert करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप यहाँ पीडीएफ टू Excel का ऑप्शन चूज़ करेंगे। आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर अपनी जो फाइल है, जो आपका Excel डेटा पीडीएफ फॉर्मेट में है, उसे आपको यहाँ पर अपलोड करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का ये हमारा डेटा है जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में है। हमने यहाँ से इसे ओपन किया और ये जो हमारा डेटा है ये अपलोड होगा। इसके बाद हम यहाँ Convert पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो आपका पीडीएफ में डेटा होगा वो कुछ ही सेकंड्स के भीतर Excel में डाउनलोड होकर आ जाएगा। मैं इसे आपको एक बार ओपन भी करके दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से जो हमारा पीडीएफ का डेटा होगा वो Excel में Convert होकर आ जाएगा। अगर आप इसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन करना चाहें तो मॉडिफिकेशन ईजिली कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों मान के चलिए आपके पास किसी भी तरह की Word फाइल है जिसे आप पीडीएफ में Convert करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप यहाँ Word टू पीडीएफ पर क्लिक करेंगे। आपकी जो फाइल है उसे आपको यहाँ पर अपलोड करना है। तो हमारे पास ये एक डॉक फाइल है जिसे हम पीडीएफ में Convert करना चाहते हैं। मैं इसे एक बार आपको ओपन भी करके दिखा देता हूँ कि किस तरह से जो हमारी pdf file है वो बनकर आएगी। तो ये है हमारी pdf file. ठीक इसी तरह दोस्तों अगर आपके पास कोई Excel डेटा है और आप उसे पीडीएफ में Convert करना चाहते हैं तो इसके लिए आप Excel टू पीडीएफ का ऑप्शन चूज़ करेंगे। यहाँ पर जो आप अपनी फाइल है उसे अपलोड करेंगे। तो ये है हमारा Excel डेटा जिसे हम पीडीएफ फॉर्मेट में Convert करना चाहते हैं। हम यहाँ से इसे ओपन करेंगे। फाइल डाउनलोड होकर आ चुकी है। इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि किस तरह से आपका Excel डेटा पीडीएफ में Convert होकर आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली अपनी फ़ाइल को अपलोड करिए और जो आपकी फ़ाइल है वो जिस भी फॉर्मेट में आप चाहते हैं उस फॉर्मेट में Convert होकर आ जाएगी। बाकी अगर आप किसी भी pdf file को एडिट करना चाहते हैं तो इसके लिए आप आएंगे पीडीएफ टूल में। यहाँ पर आपको edit pdf का ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ पर क्लिक करके अपनी किसी भी तरह की pdf file को एडिट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर अपनी फ़ाइल अपलोड करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारी pdf file है ये आ चुकी है। अगर आप इस pdf file में किसी भी तरह का टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर एक बॉक्स बनकर आ जाएगा। आप इस बॉक्स को जहाँ पर भी लेकर जाना चाहें लेकर जा सकते हैं और इसके बाद इस बॉक्स में आप अपना टेक्स्ट लिखेंगे। अगर आपको टेक्स्ट का जो फॉर्मेट है उसे चेंज करना है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको फॉन्ट साइज़ नॉर्मल चाहिए, लार्ज चाहिए तो आप यहाँ से कर सकते हैं। फॉन्ट का स्टाइल कैसा चाहिए उसे भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। फॉन्ट का कलर कैसा होना चाहिए वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अगर आपको अपनी किसी pdf file में इमेज ऐड करनी है तो इसके लिए आप यहाँ ऐड इमेज पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अपनी इमेज को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपनी इमेज को आप इजीली ऐड कर सकते हैं।
अगर इमेज को छोटा या बड़ा करना है तो आप इमेज के कॉर्नर पर आएंगे और यहाँ से पकड़ के आप अपनी इमेज को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरह की शेप इंसर्ट करनी है अपनी pdf file में तो इसके लिए आप यहाँ शेप पर आएंगे और यहाँ से आप इजीली किसी भी तरह की शेप इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आपको सिग्नेचर ऐड करने हैं तो आप यहाँ से सिग्नेचर भी ऐड कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप अपनी pdf file को Compress करना चाहें, Merge करना चाहें, क्रॉप करना चाहें तो यहाँ पर आपको ये सभी टूल मिल जाते हैं। जैसे कि मैं अपनी pdf file को Merge करना चाहता हूँ तो इसके लिए हम merge pdf पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हमें यहाँ पर अपनी सभी फाइलों को सिलेक्ट करना होगा जिन फाइलों को हम एक ही pdf file में Merge करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ से डेटा इन पीडीएफ, रिज्यूम और डॉक इन पीडीएफ ये तीनों फाइलें सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से ओपन पर क्लिक करते हैं। अभी ये जो फाइलें तीनों हमने सिलेक्ट की हैं वो हाई पीडीएफ में अपलोड होंगी। अगर आप किसी फाइल को रिमूव करना चाहें तो यहाँ पर क्रॉस पर क्लिक करके आप उस फाइल को रिमूव कर सकते हैं। अगर आप फाइल को आगे या पीछे लगाना चाहें तो यहाँ से आप अपनी फाइल को आगे या पीछे इजीली ड्रैग करके लगा सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ Merge का ऑप्शन मिलेगा, Merge पर क्लिक करना है तो यहाँ पर आपकी जो तीनों pdf फाइलें होंगी वो एक ही फाइल में कंबाइंड होकर Merge होकर आ जाएंगी। अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। एक बार मैं इसे ओपन भी करके आपको दिखा देता हूँ। तो हम यहाँ से इस पर डबल क्लिक कर लेते हैं। ये जो फाइल है ये यहाँ पर आ जाएगी। आप इस फाइल में देख सकते हैं फाइव पेजेस बने हुए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारी तीनों फाइलें थी वो एक ही फाइल में कंबाइंड होकर आ चुकी हैं। अगर आप किसी pdf file को Compress करना चाहें तो यहाँ पर आपको compress pdf का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी ऑल टूल में भी आपको यहाँ compress pdf का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आप अपनी pdf file को ऐड करेंगे जिस pdf file को आप Compress करना चाहते हैं। तो अभी जो pdf file हमने Merge की थी उसका साइज़ है यहाँ पर पाँच सौ इक्यासी के बी। हम इसे Compress करके देखते हैं। pdf file compression के आपको यहाँ तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, हाई, मीडियम और लो। तो अगर आप यहाँ से हाई का ऑप्शन चूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो pdf file का साइज़ होगा वो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगा, लेकिन जो क्वालिटी होगी वो भी थोड़ा सा डाउन हो जाएगी। अगर आप यहाँ मीडियम का ऑप्शन चूज़ करेंगे तो यहाँ पर जो आपकी pdf file का साइज़ होगा वो नॉर्मली कम होगा, नॉर्मल तरीके से कम होगा, यानी बीस से तीस परसेंट कम होगा, लेकिन जो क्वालिटी होगी वो अच्छी वाली रहेगी। बाकी अगर आप यहाँ से लो का ऑप्शन चूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपकी pdf file का साइज़ थोड़ा सा कम होगा, लेकिन जो क्वालिटी है वो एज it is आपको दिखाई देगी, यानी हाई क्वालिटी रहेगी। तो मैं यहाँ पर अपनी pdf file का जो साइज़ है उसे कम से कम रखना चाहता हूँ, तो इसके लिए मैं हाई का ऑप्शन चूज़ करूँगा और यहाँ से Compress पर क्लिक कर देंगे।
कंप्रेशन यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं पहले हमारी pdf file का जो साइज़ था वो पाँच सौ इक्यासी के बी था और अभी जो हमारी pdf file का साइज़ होगा वो अराउंड 201 के बी होगा। अगर आप इस pdf file को डाउनलोड करके इसे देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह की जो क्वालिटी है वो आपको नज़र आने वाली है। तो यहाँ पर क्वालिटी में ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। बाकी दोस्तों अगर आपके पास कोई इमेज है जिसे आप Compress, crop, resize, rotate या टेक्स्ट में Convert करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ये सभी पावरफुल टूल मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है इसका यूज़ करके मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर पहला ऑप्शन है compress image का। इस ऑप्शन की मदद से आप अपनी इमेज का जो साइज़ है उसे ईजिली कम कर सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो आपकी इमेज फाइल है उसे आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पर एक इमेज फाइल है, आप इसका साइज़ देख सकते हैं 2.60 MB है। हम इसे Compress करना चाहते हैं तो इसके लिए हम इसे यहाँ से ओपन करेंगे। इसके बाद मैं यहाँ से हाई का ऑप्शन चूज़ करता हूँ और यहाँ Compress पर क्लिक करते हैं। फाइल Compress होकर आ चुकी है। यहाँ पर आप इसका साइज़ देख सकते हैं। पहले इसका साइज़ था 2.61 MB और अभी ये 287 KB में Convert हो चुका है। अगर आप इसकी क्वालिटी देखना चाहें तो आप इसे यहाँ से डाउनलोड करके इसकी जो क्वालिटी है उसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो फाइल है ये डाउनलोड होकर आ चुकी है। मैं इसे एक बार ओपन करके इसकी जो ओवरऑल क्वालिटी है वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इमेज की क्वालिटी है उसमें आपको ख़ास फ़र्क नहीं दिखाई देगा।
तो दोस्तों मेरे हिसाब से HiPDF dot com बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है आप सभी के लिए। तो आज ही इस वेबसाइट को ट्राई करो, फ्री ऑफ कॉस्ट। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।